सिर्फ एक cup rava से हम बनाएंगे सुबह का एकदम healthy breakfast. सबसे बेस्ट पार्ट तो ये है, इसे बनाना क्विक, इजी और इंस्टेंट है। चाहे तो इसे टिफ़िन या लंच बॉक्स भी ले जा सकते हैं। वेजिटेबल इडली बनाने के लिए यहाँ पे मैंने दो चम्मच के जितना ऑयल गरम कर दिया है और उसमें हाफ टी स्पून के जितना राई डाल देंगे। जैसे ही राई चटकने लगे, इसमें हम एक टेबलस्पून चना दाल डालेंगे और एक स्प्रिंग मैंने यहाँ पे करी लीव्स का भी लिया है, उसे मैंने तोड़ के डाल दिया है। उसके बाद हरी मिर्च डाल देंगे कट करके। हरी मिर्च आप चाहे तो ज़्यादा भी यूज़ कर सकते हैं, कितना तीखा चाहिए आपको उसके ऊपर डिपेंड करता है। उसके बाद कुछ सब्जियां डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक चौथाई cup के जितना मटर ले लिया है और एक छोटा कैरेट यानी कि गाजर लिया है ग्रेट करके। मीडियम फ्लेम पर एक मिनट के लिए इसे सौटे करेंगे और फिर डालेंगे ग्रेट किया हुआ अदरक एक टीस्पून। तो वेजिटेबल्स हमारे हल्के हल्के से कुक हो चुके हैं। अब आती है सूजी की बारी। तो एक cup के आसपास मैंने मीडियम साइज़ का जो सूजी होता है ना, वो यूज़ किया है। इसे आप चाहे तो बॉम्बे रवा भी कह सकते हैं। सूजी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम सब्जियों के साथ। फ्लेम को यहाँ पे मीडियम रखिएगा और मीडियम फ्लेम पर ही इसे दो मिनट तक हम पका लेंगे चलाते हुए। अब जो रवा है ना, उसमें बहुत अच्छी खुशबू भी आने लग गई है। तो गैस का फ्लेम ऑफ कर दीजिए और ये जो मिश्रण हमने भून के रेडी किया है ना, उसे एक बड़े से बोल में निकाल लेंगे। गाजर और मटर के अलावा आप चाहे तो इसमें कैबेज ऐड कर सकते हैं, कॉर्न्स डाल सकते हैं, तो जो भी आपकी मनपसंद सब्जी है ना, वो यूज़ कीजिए। अब इसमें जाएगा एक तिहाई cup के जितना दही और साथ ही मैं पानी भी ऐड कर लूँगी। पानी की जो मात्रा है ना, वो आप थोड़ा-थोड़ा करके ही डालिएगा। मुट्ठी भर मैंने यहाँ पे कटा हुआ हरा धनिया भी ले लिया है। धनिए को पहले तो आप अच्छे से धो लीजिए और फिर काट के इसके अंदर डाल देंगे। इसे मिक्स कर दीजिए अच्छे से और आप देखेंगे कि जैसे ही हमने पानी डाला ना, तो सूजी सारा पानी पी गई है। तो फिर से मैंने इसमें थोड़ा सा पानी डाल दिया है। इन टोटल मैंने एक cup पानी का यूज़ किया है इसमें। अब ये जो मिश्रण है उसमें हमने नमक तो ऐड ही नहीं किया, तो चलिए नमक ऐड कर लेते हैं स्वाद अनुसार। और फिर से आप देखेंगे हमारा जो मिश्रण है वो थिक हो गया है। अब थोड़ा सा पानी यहाँ पे और डाल दीजिए, एक या दो टेबलस्पून के जितना। इसकी जो कंसिस्टेंसी है ना, वो बिल्कुल इडली बैटर के जैसी होनी चाहिए। एकदम सॉफ्ट इडलीज बनाने के लिए इसमें हम इनो डालेंगे। तो आधा सैशे इनो का यूज़ किया है यहाँ पे मैंने। इनो डालने के बाद पहले तो आप 30 से 40 सेकंड के लिए अच्छे से इसे मिक्स कर लीजिए ताकि एरेशन हो जाए।
इनो डालने के पहले जो इडली का आ, बर्तन होता है ना, उसे मैंने गरम करने रख दिया है उसमें पानी डालकर, और इडली मोल्ड्स को भी अच्छे से ग्रीस कर लिया था। तो अब एक एक करके ये जो बैटर है ना, सारे इडली मोल्ड्स में हम भर लेंगे। इतने टाइम में हमारा जो पानी है ना, वो भी गर्म हो जाएगा इडली के बर्तन के अंदर। जैसे ही पानी बॉईल हो जाए, हम ये बर्तन को रख देंगे इसमें और उसे स्टीम होने देंगे। इसे हमें मीडियम फ्लेम पर स्टीम करना है पंद्रह मिनट के लिए, तभी तो हमारी इडली एकदम सॉफ्ट एंड फ्लफ़ी बन के रेडी होंगे। तो यहाँ पे पंद्रह मिनट बाद गैस का फ्लेम तो ऑफ कर दिया था, उसके बाद पाँच मिनट रुके और फिर ही ये जो इडलीज़ है उसे डीमोल्ड कीजिए। देखिए कितना सॉफ्ट और जालीदार बन के रेडी हुआ है। गैस का फ्लेम ऑफ करने के बाद फाइव मिनट्स वेट करना ज़रूरी है, वरना ये इडलीज इतने सॉफ्ट है ना कि वो टूट के निकलेंगे और एकदम अच्छे से निकलेंगे नहीं। इसलिए पाँच मिनट वेट कीजिए और उसके बाद चटनी के साथ सर्व कीजिए।
क्रिस्पी पालक डोसा बनाने के लिए सबसे पहले हम आधा बंच के जितना पालक ले लेंगे। उसका जो नीचे का मोटा वाला हिस्सा होता है ना स्टेम का, उसे तोड़ दीजिए। फिर अच्छे से पालक को धोकर इस्तेमाल करेंगे। उसमें अदरक और मिर्च डालकर इसका पेस्ट बना लीजिए। पेस्ट बनाते वक्त यहाँ पे मैंने थोड़ा सा पानी का इस्तेमाल किया था। ज़्यादा पानी डाल लेंगे ना तो अच्छे से पिस नहीं पाएगा, इसलिए थोड़ा ही पानी यूज़ कीजिए। अब इसमें हम डालेंगे एक कप के जितना रवा, तीन टेबलस्पून चावल का आटा, एक चम्मच जीरा और नमक स्वाद अनुसार। इन सारी चीज़ों को आप अच्छे से मिक्स कर लीजिए। जैसे कि आपको पता ही होगा कि सूजी काफ़ी ज़्यादा पानी ले लेती है, तो इसीलिए हमें और पानी ऐड करना पड़ेगा इसमें। तो एक कप सूजी के हिसाब से यहाँ पे मैंने सवा दो कप के जितना टोटल पानी का यूज़ किया है। ये वाले डोसे का जो बैटर है ना, वो नॉर्मल डोसे के कंपैरिजन में थोड़ा पतला होता है। तो स्टार्टिंग में हमने आधा कप के जितना पालक का जूस यूज़ किया था, उसके बाद मैंने एक कप पानी डाला और एक कप पानी मैं अभी डाल दूँगी। तो हो गया ना सवा दो कप। अच्छे से मिक्स कर लीजिए और पाँच से दस मिनट अगर आप रेस्ट पे रख सकें ना तो अच्छा होगा, लेकिन अगर आप नहीं रख पा रहे हैं तो डायरेक्टली डोसा बना सकते हैं। यहाँ पे मैंने तवे को गर्म कर दिया है अच्छे से। कुछ बूंदे इस पर तेल की डाल देंगे और एक टिश्यू पेपर की मदद से इसे पोंछ लीजिए। थोड़ा सा कटा हुआ प्याज भी डाल देंगे ऊपर से। अगर आप प्याज नहीं खाते तो उसे अवॉइड भी कर सकते हैं। अब डोसा के बैटर को अच्छे से आप पहले तो मिक्स कर दीजिए, क्योंकि जो सूजी है ना वो नीचे जाकर बैठ जाती है। मिक्स करने के बाद डोसा बैटर इसके ऊपर पोर कर देंगे। बड़े वाले होल्स को कवर कर दीजिए बैटर से। अब मैंने फ्लेम को मीडियम कर दिया है और मीडियम फ्लेम पर ही हम इसे पका लेंगे। कुछ बूंदे ऑयल की भी छिड़क दीजिए ऊपर से। डेढ़ मिनट के आसपास मैंने इसे ढककर पका दिया था। उसके बाद इसे हम फ्लिप करेंगे और दूसरा साइड भी पका लीजिए।
अगर आप मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे ना तो एकदम क्रिस्पी बन के रेडी होते हैं, लेकिन हाई फ्लेम पर पका रहे हैं, थोड़ी जल्दी है आपको, तो सॉफ्ट डोसा बनकर रेडी होंगे। तो आपकी मर्ज़ी, आप अपने हिसाब से इसे क्रिस्पी या फिर सॉफ्ट बना सकते हैं। तो मिनटों में यहाँ पे हमारा एकदम टेस्टी पालक डोसा बनकर रेडी है। इसी तरीके से आप सारे डोसा रेडी कर लीजिए। इसके साथ सर्व करने के लिए मैंने यहाँ पे चटनी रेडी की है कोकोनट की। लेकिन अगर आपके पास उतना टाइम भी नहीं है चटनी बनाने के लिए तो फिर आप इसे केचप के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो थी ना ये बहुत ही आसान इंस्टेंट क्विक easy breakfast की रेसिपी, और नॉट टू फॉरगेट हेल्दी भी, और बनाने में भी इसे ज़्यादा टाइम नहीं लगा है, तो इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिए। इसका टेक्सचर देख रहे हैं आप, कितना क्रिस्पी बन के रेडी हुआ है। अब मैं इसे तोड़कर भी बता दूंगी आपको। देखिए इसे मोड़ते ही कैसे ये टूट गया है। तो आप भी इसे घर पे ज़रूर ट्राई कीजिए और अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, फ्रेंड्स और फैमिली को शेयर कीजिए और Tastyvegrecipe को सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही बेल आइकन क्लिक करना भूलिएगा नहीं। Thanks for watching, bye.